हेलो स्टूडेंट, तो आज हम बात करते हैं उत्तल गोलीय पृष्ठ पर अपवर्तन। ठीक है स्टूडेंट, तो उत्तल गोलीय पृष्ठ पर देखिए, उत्तल गोलीय पृष्ठ क्या है, ये इस तरीके से एक कांच के खोखले गोले का भाग है। अब देखिए हम बाएँ से दाएँ तक तरफ हमेशा चलते हैं, तो देखिए बाएँ से दाएँ तरफ जाने पर ये उभरा हुआ है। ये कैसा है, उभरा हुआ है, तो उभरा हम ऐसे लिखते हैं, उभरा। बाएँ से दाएँ जाने पर उभरा लिखा है, तो ऊ वाले से हम बना लेते हैं उत्तल। ठीक है, तो यह उत्तल गोली पृष्ठ है। उत्तल दर्पण और उत्तल गोली पृष्ठ में क्या होता है स्टूडेंट, तो उत्तल दर्पण में होता है बस इसी को इस तरीके से क्या करते हैं, पॉलिश कर देते हैं। ठीक है, तो पॉलिश कर देते हैं, अगर पॉलिश नहीं करेंगे तो वो क्या हो जाएगा आपका गोलीय पृष्ठ कहलाएगा, और पॉलिश कर देंगे तो गोलीय दर्पण आ जाएगा। तो बाएँ से दाएँ चलने पर जो उभरा हुआ प्रतीत हो, जो वाला सिरा उभरा हुआ प्रतीत हो, वो आपका उत्तल गोली पृष्ठ कहलाता है। ठीक है, तो उत्तल गोली पृष्ठ पर अपवर्तन के लिए हम ध्यान से देखते हैं। तो ठीक है स्टूडेंट, ये कांच का कोई भाग है तो ये आपका एक सघन माध्यम होगा, इधर बाएँ साइड में ये वायु है तो इधर क्या होगा, विरल माध्यम होगा। ये आपका विरल माध्यम, इसके लिए हम एन वन लिखते हैं, और ये आपका सघन माध्यम है, इसके लिए हम एन टू लिखते हैं। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद ये जो है गोली पृष्ठ है, इसका नाम हम दे देते हैं एस, यहाँ पे मिडिल साइड में कहीं पे पी और यहाँ पे एस डैश। ठीक है, तो हम इसको जिस तरीके से हम Figure Draw करेंगे उसी तरीके से हम उनका यहाँ पे भूमिका भी लिखते चलेंगे। तो हम यहाँ पे Figure Draw करना आपको बता देते हैं, आप उसका भूमिका खुद से भूमिका लिखना सीख लेंगे। ठीक है, तो कैसे लिखेंगे, माना या ड्रा करेंगे, माना एस पी एस डैश एक उत्तल गोली पृष्ठ है, माना एस पी एस डैश एक उत्तल गोली पृष्ठ है जिसके मुख्य अक्ष सीपी पर, जिसके मुख्य अक्ष सीपी के बाईं तरफ एक बिंदु वस्तु ओ स्थित है। कैसे, फिर से शुरू करते हैं। माना एस पी एस डैश एक उत्तल गोलीय पृष्ठ है जिसके मुख्य अक्ष सीपी पर बाईं तरफ, सीपी के बाईं तरफ एक बिंदु वस्तु ओ स्थित है। बिंदु वस्तु ओ से एक प्रकाश की किरण गोलीय पृष्ठ के, उत्तल गोलीय पृष्ठ के बिंदु ए पर आपतित होती है। बिंदु, इस बिंदु का नाम दे देते हैं ए। गोलीय पृष्ठ के मुख्य अक्ष सीपी के बिंदु वस्तु ओ से एक उत्तल, एक प्रकाश की किरण गोलीय पृष्ठ के बिंदु ए पर आपतित होती है, जो अपवर्तन के पश्चात क्या होती है, इसको इस तरीके से सीधे चला जाना चाहिए स्टूडेंट, लेकिन क्या है, विरल माध्यम से सघन में माध्यम में जा रहा है तो वो थोड़ा सा अभिलंब की तरफ क्या होगा स्टूडेंट, झुकेगा। तो अभिलंब इस तरीके से हम यहाँ पे अगर अभिलंब बनाते हैं तो ये आपका अभिलंब रहा। तो इसको सीधा न जाके ये थोड़ा सा झुक जाएँगे इधर, थोड़ा सा झुक जाएँगे, इसको इस तरीके से इस डायरेक्शन में जाना चाहिए था, तो वो उधर न जाके ये थोड़ा सा इस तरीके से बेंड कर देंगे। बिंदु वस्तु ओ से दूसरे प्रकाश की किरण क्या है, मुख्य अक्ष के समांतर चलती हैं। तो ये आगे चल के ये वाली किरण देखो स्टूडेंट, ये वाली किरण देखो और ये वाली किरण देखो, ये आगे चल के एक दूसरे को कभी मिलेंगे नहीं। तो इस वाली किरण को हम यहाँ से पीछे बढ़ाते हैं, ठीक है, यहाँ से इस किरण को हम इस तरीके से पीछे बढ़ाते हैं, तो इस वाले किरण को पीछे बढ़ाएँगे, इस वाले किरण को पीछे बढ़ाएँगे, तो ये किरणें आके यहाँ पे बिन-, बिंदु आई पर इस बिंदु वस्तु ओ का प्रतिबिंब बिंदु आई पर बनाएँगे, ठीक है स्टूडेंट। यहाँ पर बिंदु आई पर बनाएँगे तो इस तरीके से यहाँ पर एक हम अभिलंब, यहाँ पे इस तरीके से अभिलंब ड्रा कर देते हैं, और ये सॉरी इसका नाम हम एन दे देते हैं, ये वाला जो पॉइंट है इसका पी है, तो ये एन है, ये पी है, इस पॉइंट का नाम ए है ही ऑलरेडी, ठीक है। तो अब इस तरीके से हम मानते हैं कि यहाँ पे ये जो, यहाँ पे जो कोण बना इसको हम नाम देते हैं अल्फा, यहाँ पे ये जो कोण बना है इसका नाम देते हैं बीटा, और स्टूडेंट यहाँ पे जो कोण बना है इसका नाम हम दे देते हैं गामा, ठीक है स्टूडेंट। इसमें कुछ बचा, ये आपका अभिलंब है तो इसका नाम हम एन दे देते हैं, N A C, N A C, ये आपका अभिलंब हो गया। और कुछ बचा है, जो बचा है तो देख लीजिए, हाँ ठीक है, ये तो बिंदु हो गया। और ये जो किरण है, इस किरण का नाम यहाँ पे देखिए, यहाँ से जो अपवर्तन के पश्चात ये किरण है जो कांच में से होकर जाएगी, इस किरण का नाम ए बी होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ बचा जी स्टूडेंट, यहाँ पे बचा देखिए क्या बचा, ये, ये एन है, ये अभिलंब है, तो ये अभिलंब और ये बिंदु ओ, अभिलंब और बिंदु ओ के बीच में यहाँ पे ये एंगल जो बनेगा, इस एंगल का नाम होगा आपतन कोण, ये आई कहलाएगा। और ये देखिए ये अभिलंब है और ये निर्गत किरण है या अपवर्तित किरण है, तो यहाँ पे स्टूडेंट जो एंगल बनेगा ये एंगल का नाम होगा आर, अपवर्तन कोण। और स्टूडेंट ये वाला एंगल और ये वाला एंगल देखिए यहाँ पे ये दोनों आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। और स्टूडेंट यहाँ पे देखिए ये जो एंगल बनेगा ये 90 डिग्री बनेगा। तो इस तरीके से आप इसका ये पूरा का पूरा Figure Draw करना जरूर सीख जाएं आप, क्योंकि ये वाला जो, जो Derivation है, ये वाला जो Derivation है ये पूरा का पूरा फिगर पे ही डिपेंड करेगा, ठीक है। तो आप इसे नोट करिएगा।